विरावाहिंदर के अंदर कल भी दोसुत्यारीस केसिस पॉजिटिव है। इसमें से कुछ लोगों ने प्राइवेट होट स्पिटल का दरवजा चुना, कुछ लोगों ने कॉर्परेशन का चुना। अधिकतर लोग कॉर्परेशन चुनते। कॉर्परेशन के अंदर जब पेशन जाता है तो इसको तीम पाइट में सेग्रिकेट किया जाता है। ऐसे लोगों को CCC, मतलब कोविट केर सेंटर के अंदर एड्मिट किया जाता है। उन्हें किसी भी प्राकार की कोई भी दवाई नी दियाती है। खाली सुवे शाम उनका टेंपरेशर मेजर किया जाता है। उनका विपी बगरा चेक के आता है ताकि पता चले कि पेशन में किसी भी तरह कोई तकलिप नहीं है। तो एक रुपे की भी दवाई पे खर्च नहीं होता है। दूसरे पेशन्ट को है जो असिंत्मेटिक है लेकिन उन्हें किसी तरह की कोई मल्टीपल बिबारिया जैसे किसी को डाइबिटेज वाला हो सकता है, कोई शुगर अन्निक प्रकार गया अस्तमा वाला हो सकता है, या किसी को भुकार है, किसी को खासी है। इन लोगों के उपर दवाई भी दी जाती है, दवाई का खर्च लेकिन अगर देखेंगे तो सो रुपय से जाधा की दवाई कुविट सेंटर के अंदर दी नहीं जाती है, मतलब सो रुपया डेली का खर्च होता है। इतनी दवाई उनको दी चाती है। उनका भी temperature, oxygen level और बाकी सब चीजें जो है day to day check करते हैं और जब अगर कोई लगता है कि इसमें कोई patient जो है उनका oxygen level गिर रहा है या और कुछ तकलिप आ लिए तो उसको टेम्मा में shift क्या जाता है या भरती होते समय अगर एक patient ऐसा जिसको seriousness है या oxygen level गिरा हुआ है उनको पहले ही टेम्मा में रखते जो के पंडित भीम सें जोशी ऑस्पिटल के नाम से जाना जाता है तो इसे तीन प्रकार गें अब अधिकतर जो patient है वो 70% patient जो है वो कुविट सेंटर में जाते तीस टका ही टेम्मा या पंडित भीम सें जोशी ऑस्पिटल बुले उसके अंदर जाते क्योंकि उन्हें वाके में अच्छे उप्चार की जरूत है लेकिन ये जो patient है मांकर 100 रुपे में ठीक होते लेकिन ऐसी बीमारे जो private में जाते हैं उनकी भी यही हालत है वहाँ भी जितने भी patient private में जाते हैं मानके चलो अगर 50 patient private में गे तो उसमें 70% जो patient है उन्हें कोई serious बीमारी नहीं है खाली करोना positive आया है तो ऐसे लोग जो घबरा जाते हैं और जो लोग सुचते कि नहीं नह इलाज ठीक नहीं होगा वो भी जाके private में एडमित होते हैं और बार में 2-2 लाख रुपया बील आता है पास दिन साथ दिन का ऐसे लोग जो है परिशान होते उनकी लिए मैं कहना चाहूँगा यह ज़र आपको किसी बी तरह के symptom नहीं है तो जिनता करने के आवशकता नहीं कोविट सेंटर में भी जाके एडमित हो सकते तो आपको लाख रुपया बज सकते और जो सीरियस ने से या आपको मल्टीपल बीमारी तो मैं कहूँगा कि अपने फैमेरी डॉक्टर से सला करे उसके बाद ही जाके आप किसी जगा एडमित हो क्योंकि प्राइवेट जिस तर किसी जगा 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 पेशेंट को ठीक करें कुछ गलती है उसको अंग दिरे दिरे सुधा रहे जब आप पहली बाद दिन इसकी शुरुवार की तब अगर आप देखेंगे तो उस समय मैंने कहा था कि जब तीन सो पेशेंट मेरा वाहिंदर में होते तब सत्रा वंटी ल सकते हैं इस तरह के बंदन तब ही मैंने कहा था कि आप डायरेक्ली चीफ सेकेंटरी से बात करिया और मेरा महिंदर की परिस्टिती से आउपगत कराईए और वेंटी मंगवाईए आज मिले खुशी है कि मैडम ने तीन दिन पहले फोन किया और कल सत्रा वेंटी लिटर नहे कि एसे कही सारी चीजे जो समय समय पे हम पूरे करते आरे और मैं विशेश तोर पर ये कहूंगा कि हम घर में बैटके भी प्रिकॉशन प्रिकॉशन आप अपने इसाब से युमिनिटी पावर स्ट्रॉम करने के लिए एक्सेसाइज वाकिंग वगरा करते होंगे लेकिन चे एमेजॉन पर मिलेगा मैडिकल शॉप में मिलेगा आप देखेंगा अगर आपका ऑक्सिजन लेवल 95-100 के बीच में तो चिंता करने की भी जरूत नहीं उसके नीचे जब आता है तो आवश्ची चिंता करने की आवश्यक्ता होती है उस समय तो ये मीटर से भी डे टू डे अपने घर पर आप चेक करते रही है कि वेरा उक्सिजन लेवल बराबर है करी जो करोना संक्रे में मतलम कॉरंटेंग जिसे कहते हैं या जिसके घर में कोई पॉजिटिव रा है प्रेशन और बाकी जो लोगे वो भी इससे चेक कर सकते तो ये जानकरी मुझे आज आपको द जिनिती